हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। आज से हम ugc_net paper 1 के लिए higher education की यूनिट को शुरू करने जा रहे हैं। आज बहुत ही छोटा सा सेशन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको किस तरीके से higher education को पढ़ना है हम पहले उस पर बात करेंगे और साथ ही साथ जो पहले टॉपिक्स हैं हम उन पर भी बात करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं एसोसिएट लर्निंग के टेलीग्राम चैनल पर भी, जहां पर आपको सारी पीडीएफ्स अवेलेबल हो जाती हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Education is the manifestation of perfection present already in man. शिक्षा एक व्यक्ति में पहले से ही पूर्णता की अभिव्यक्ति है। ठीक है, शिक्षा क्या है? शिक्षा हेल्प करती है जो कुछ भी आपके अंदर है, क्योंकि जो कुछ भी है वो अपने आप में पूरा है और शिक्षा उसको बाहर निकालने का कार्य करती है। तो इसी कोटेशन के साथ हम अपनी इस पूरी जर्नी को स्टार्ट करते हैं। एजुकेशन की अगर बात करें तो एजुकेशन को हम तीन लेवल्स में डिवाइड करते हैं। सबसे जो पहला लेवल आ जाता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं एलिमेंट्री लेवल। एलिमेंट्री लेवल का मतलब हो जाता है जो प्राथमिक स्तर पर शिक्षा दी जाती है उसे हम कहते हैं एलिमेंट्री एजुकेशन या एलिमेंट्री लेवल ऑफ एजुकेशन। ठीक है, अगला जो लेवल आता है सेकेंडरी लेवल आ जाता है जिसे हम माध्यमिक स्तर कहते हैं, और जो लास्ट स्तर आता है उसे हम कहते हैं टर्शरी लेवल या उच्च स्तर। higher education जो आता है वो इसी टर्शरी लेवल का पार्ट है। ठीक है, तो एजुकेशन की अगर हम बात करें तो एजुकेशन में तीन लेवल्स हैं। सबसे पहला जो लेवल है वो एलिमेंट्री लेवल है, दूसरा जो लेवल है वो सेकेंडरी लेवल है, और जो तीसरा लेवल है वो है हमारा टर्शरी लेवल। तो शिक्षा के तीन स्तर हैं, ये आपको समझ में आ गया होगा। सबसे पहले आ जाती है एलिमेंट्री एजुकेशन। एलिमेंट्री एजुकेशन के अंतर्गत या प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत जो पहली स्टार्टिंग होती है वो कहाँ से होती है? प्राइमरी एजुकेशन आती है इसके अंतर्गत क्लास वन टू फाइव। तो एलिमेंट्री एजुकेशन का जो पार्ट है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, प्राइमरी एजुकेशन जो क्लास वन टू फाइव आती है और अपर प्राइमरी जो आ जाती है सिक्स टू एट। ठीक है, तो ये दो क्लासेस में यानी दो पार्ट्स में डिवाइड होता है एलिमेंट्री एजुकेशन, प्राइमरी में और अपर प्राइमरी में। प्राइमरी आता है हमारा वन टू फाइव और अपर प्राइमरी आ जाता है सिक्स टू एट का। ठीक है, इसके बाद आती है सेकेंडरी एजुकेशन। सेकेंडरी एजुकेशन की बात करें तो सेकेंडरी एजुकेशन में नाइन्थ और टेंथ आ जाती है। इसके बाद सीनियर सेकेंडरी आती है, उसमें आ जाती है इलेवेंथ और ट्वेल्थ। यानी सेकेंडरी एजुकेशन को हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक सेकेंडरी या जूनियर सेकेंडरी और सीनियर सेकेंडरी। ठीक है, जूनियर सेकेंडरी में नाइन्थ और टेंथ आ जाती है और, और सीनियर सेकेंडरी में इलेवेंथ और ट्वेल्थ आ जाती हैं। ठीक है, इसे हम द्वितीयक शिक्षा कहते हैं, यानी कि माध्यमिक स्तर की शिक्षा इसमें दी जाती है। ठीक है, तो इसके दो पार्ट हो जाते हैं, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक। इसके बाद आ जाती है टर्शरी एजुकेशन, जिसे हम तृतीयक शिक्षा कहते हैं। इसके अंतर्गत हम क्या-क्या देखते हैं?
पहला पार्ट इसका आ जाता है higher education का और दूसरा आ जाता है वोकेशनल एजुकेशन का। higher education का मतलब होता है उच्च शिक्षा और वोकेशनल एजुकेशन का मतलब होता है व्यावसायिक शिक्षा, ठीक है। तो कुछ लोग क्या करते हैं, ट्वेल्थ के बाद एडमिशन लेते हैं ग्रेजुएशन लेवल पे, ठीक है, और उसके बाद फिर पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे, उसके बाद पीएचडी करते हैं। तो ये क्या हो जाता है, ये higher education में बढ़ जाता है, ठीक है। यानी higher education में जब कोई बच्चा जाता है तो ग्रेजुएशन करता है, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन करता है और फिर पीएचडी करता है, ठीक है। अगर बात आ जाती है वोकेशनल एजुकेशन की, तो वोकेशनल एजुकेशन में हम उस तरीके की व्यावसायिक शिक्षा देने का प्रयास करते हैं जिससे बच्चा किसी न किसी व्यवसाय से आगे जुड़ सके। जैसे अगर हम यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर आ जाता है होटल मैनेजमेंट के जो कोर्सेज होते हैं वो वोकेशनल ट्रेनिंग एक तरीके की होती है, ठीक है। इसके बाद आईटीआई के कोर्सेज जो कराए जाते हैं, तो इस तरीके के जो कोर्सेज होते हैं वो वोकेशनल एजुकेशन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ये जो टर्शरी एजुकेशन है वो हमारी दो पार्ट्स में बढ़ जाती है, higher education और वोकेशनल एजुकेशन में। एलिमेंट्री एजुकेशन के अंतर्गत प्राइमरी आ जाता है और अपर प्राइमरी आ जाता है। प्राइमरी में वन टू फाइव आ जाता है और अपर प्राइमरी में कौन कौन से आ जाते हैं, सिक्स टू एट आ जाता है, ठीक है। इसके आ जाता है सेकेंडरी लेवल हमारा, जिसे द्वितीयक शिक्षा कहते हैं। इसके अंतर्गत पहला आ जाता है सेकेंडरी लेवल, जिसको हम जूनियर सेकेंडरी भी कह सकते हैं, जो नाइन्थ से टेंथ आ जाता है। इसके बाद आ जाता है सीनियर सेकेंडरी, जो इलेवेंथ और ट्वेल्थ इसमें आ जाता है, ठीक है। इसके बाद आ जाती है टर्शरी एजुकेशन हमारी, ये भी दो पार्ट्स में डिवाइड होती है, एक आती है higher education में और दूसरी आ जाती है वोकेशनल एजुकेशन में, ठीक है। तो इस तरीके से हमारी शिक्षा आगे चलती है। अब आगे देखते हैं भारत में जो शिक्षा है वो किस तरीके से चल रही थी, हम आज उस पर बात करते हैं कि एजुकेशन इन इंडिया किस तरीके की थी, ठीक है। भारत में किस तरीके से शिक्षा दी जाती थी, अब हम उस पर बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Ancient EDUCATION SYSTEM पे। तो यानी कि जो प्राचीन भारत था हमारा, प्राचीन भारत में किस तरीके से शिक्षा दी जाती थी, क्या कोई यूनिवर्सिटी थी या ऐसे ही मंदिरों में बैठाल करके शिक्षा दे दी जाती थी, तो उसके बारे में हमें यहाँ पर पढ़ना है। तो एंशिएंट भी दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, पहला आ जाता है हमारा वैदिक सिस्टम ऑफ एजुकेशन और दूसरा आ जाता है हमारा Buddhist system of education. वैदिक सिस्टम की बात करें तो जो वेदों के समय में जिस तरीके की शिक्षा दी जाती थी वो आ जाती है हमारी वैदिक सिस्टम में, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें बुद्धिस्ट की, तो जब वै-, वैदिक काल के बाद बुद्धिस्ट काल आता है तो एजुकेशन का जो पैटर्न था वो चेंज हुआ और इसी चेंज को हम पढ़ते हैं बुद्धिस्ट सिस्टम ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत, ठीक है। यानी वैदिक कालीन शिक्षा और बौद्धकालीन शिक्षा, ये दोनों पार्ट हो जाते हैं किसका, AncIENT EDUCATION SYSTEM का या प्राचीन शिक्षा प्रणाली का, ये दोनों हिस्सा हो जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं मेडिवल EDUCATION SYSTEM की। तो मेडिवल EDUCATION SYSTEM में आ जाती है हमारी मुस्लिम एजुकेशन। जब भारत में मुस्लिम आक्रांता आते हैं तो उनके साथ साथ क्या आ जाती है, मुस्लिम तौर तरीके भी भारत में आते हैं। जब वो चीज़ें भारत में आती हैं तो एक सिस्टम आता है एजुकेशन का, जिसके अंतर्गत मकतब और मदरसे खोले गए और उनमें शिक्षा दी जाने लगी, ठीक है।
इसके बाद आ जाता है मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम, यानी आधुनिक शिक्षा प्रणाली। सबसे पहले बात करते हैं कि आधुनिक काल की शुरुआत कहाँ से होती है। तो जब भारत में अंग्रेज आए तो वो लोग अंग्रेज जो थे वो भारतीयों को बहुत ही पिछड़ा मानते थे। वो कहते हैं कि भारत में जो भी आधुनिकता आई है वो हमारी then है, इसलिए मॉडर्न एज की शुरुआत तभी से होगी जब हम भारत में आए, तो वहीं से हमारी मॉडर्न हिस्ट्री की शुरुआत हो जाती है। अब जब मॉडर्न हिस्ट्री की शुरुआत हुई तो यहीं से शुरू हो जाती है हमारी मॉडर्न एजुकेशन की भी शुरुआत। तो धीरे-धीरे करके उनके द्वारा जो प्रयास किए गए एजुकेशन के फील्ड में, वहाँ से हमारी मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम स्टार्ट हो जाती है। तो पहले मॉडर्न एजुकेशन डिवाइड होती है pre independence system of education में, यानी आज़ादी से पूर्व भारत में किस तरीके की शिक्षा प्रणाली थी और आज़ादी के बाद भारत में किस तरीके की शिक्षा प्रणाली है, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर देखते हैं। Pre independence system of education के अंतर्गत हम क्या-क्या देखते हैं कि अंग्रेजों के आने के बाद किस तरीके से शिक्षा आगे बढ़ती है, हम उसको देखते हैं। और फिर पोस्ट इंडिपेंडेंस वाले में हम ये देखते हैं कि जब भारत आज़ाद हो गया उसके बाद किस तरीके से जो भारत की शिक्षा प्रणाली थी वो आगे बढ़ी, ठीक है। तो इस तरीके से हम इस पूरे यूनिट को पढ़ते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ तक समझ आ गया होगा। मैं एक बार फिर से इसे समझा देता हूँ। Ancient एजुकेशन सिस्टम की अगर बात करें तो Ancient एजुकेशन सिस्टम दो पार्ट्स में बंटता है, एक वैदिक कालीन शिक्षा में और दूसरा बुद्धकालीन शिक्षा में। यानी कि जो प्राचीन भारत था उसमें दो तरीके की शिक्षा का प्रचलन था, पहली वैदिक शिक्षा और दूसरी बौद्ध शिक्षा, ठीक है। इसके बाद जब हम मेडिवल पीरियड में आते हैं तो मेडिवल पीरियड में सिर्फ एक तरीके की शिक्षा प्रणाली थी जिसको हम नाम देते हैं मुस्लिम शिक्षा प्रणाली, ठीक है। उसके बाद जब हम मॉडर्न पीरियड में एंटर करते हैं तो मॉडर्न पीरियड में भी हमारे सामने दो तरीके की शिक्षा प्रणाली आती हैं, पहली जो आज़ादी से पहले थी और दूसरी जो आज़ादी के बाद थी, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। कि आगे की बातें हम अलग-अलग वीडियोस में करते रहेंगे, एक-एक चीज़ को हम लेकर आपके सामने आते रहेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और साथ ही साथ आपकी तैयारी बहुत ही अच्छे ढंग से चल सके।